सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। जी हाँ, सभी दीदियों को मेरे तरफ से नमस्कार। प्लीज़ दीदी, आप लोग इस चैनल Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लेंगी तो आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी समूह से रिलेटेड। जी हाँ, प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना, ये योजना बहुत ही तेज़ी से चल रही है। काफ़ी लोग फॉर्म भर भी चुके हैं, आप लोग भी तुरंत अप्लाई कर दीजिए। पचास हज़ार बालिका को दी जाएगी। कैसे दी जाएगी, आइए पूरे वीडियो में सुनते हैं। अंत तक वीडियो जरूर सुनें। प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना। हमारे देश में कई गरीब परिवार ऐसे भी हैं जिसमें बालिकाओं को बोझ समझा जाता है, क्योंकि कुछ गरीब परिवार ऐसे होते हैं जिनके पास बालिकाओं के भरण पोषण या उनके विवाह के लिए आर्थिक कमजोरी यानी पैसे की कमी, जी हाँ, आर्थिक कमजोरी यानी पैसे की कमी होती है, जिस वजह से वह बालिकाओं को या तो अभिशाप मानते हैं या फिर उन्हें बोझ मान समझते हैं। ऐसी समस्या को दूर करने के लिए हमारी सरकार ने बालिकाओं के लिए समय-समय पर बहुत सारी योजनाओं की शुरुआत की है। इसी बीच सरकार ने बालिका अनुदान योजना, जी हाँ, इसी बीच सरकार ने बालिका अनुदान योजना, प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना भी शुरू कर दिया है, जिसके तहत इन बालिकाओं को प्रोत्साहन की राशि दी जाती है। बालिका अनुदान योजना के तहत बालिकाओं के शादी के समय सरकार के द्वारा अनुदान दिया जाता है। बालिका अनुदान योजना क्या है? जी हाँ, बहुत लोग पूछते हैं बालिका अनुदान योजना क्या है। बालिका अनुदान योजना भारत सरकार की, जी हाँ, भारत सरकार की आगामी योजनाओं में से है। इस योजना को 2020 तक केंद्र सरकार के द्वारा लॉन्च किया, जी हाँ, इस योजना को 2020 तक केंद्र सरकार के द्वारा लॉन्च किया जा सकता है, जिसके तहत गरीब, जी हाँ, जिसके तहत गरीब और बीपीएल परिवार की अधिकतम दो बालिकाओं के विवाह के लिए सरकार के द्वारा पचास हजार, जी हाँ, दो बालिकाओं के विवाह के लिए सरकार के द्वारा पचास पचास हजार की रकम अनुदान की, जी हाँ, अनुदान के तौर पर दी जा सकती है। बालिका अनुदान योजना के तहत गरीब बीपीएल परिवार के अधिकतम दो लड़कियों के विवाह हेतु दी जाने वाली सहायता राशि पचास हजार तक की होगी। प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना के उद्देश्य प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना के उद्देश्य निम्नलिखित हैं। बालिका अनुदान योजना के अंतर्गत आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार में जन्म लेने वाली लड़कियों के विवाह के समय आर्थिक सहायता प्रदान करना इस योजना का प्रमुख उद्देश्य है। इस योजना को एक और उद्देश्य लिखा, जी हाँ, इस योजना का एक और उद्देश्य लिंगानुपात की समस्या को कम करना है। जी हाँ, लिंग भेद करना की समस्या को कम करना है। इस योजना से लड़कियों के जन्म को बढ़ावा दिया जाएगा। जी हाँ, इस योजना से लड़कियों के जन्म को बढ़ावा दिया जाएगा। गरीब परिवार और बीपीएल परिवार की लड़कियों को शादी के समय आर्थिक सहायता के साथ उचित चिकित्सा प्रदान करना भी इसका एक उद्देश्य है। जी हाँ, चिकित्सा प्रदान करना भी इसका एक उद्देश्य है। बालिका अनुदान योजना, प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना के तहत महिला संरक्षण को भी बढ़ावा दिया जाएगा। प्रधानमंत्री बालिका अनुदान योजना के लिए पात्रता, जी हाँ, पात्रता कौन कौन है ये भी जाने पूरी। बालिका अनुदान योजना का लाभ लेने के लिए निम्नलिखित पात्रता का होना आवश्यक है। जी हाँ, निम्नलिखित पात्रता का होना आवश्यक है। बालिका अनुदान योजना के तहत आवेदन सिर्फ आर्थिक रूप से कमजोर, जी हाँ, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोग बीपीएल ही कर सकते हैं। इस योजना के तहत कानूनी रूप से, जी हाँ, इस योजना के तहत कानूनी रूप से अगर कोई बालिका गोद ली हुई भी है, जी हाँ, बालिका गोद ली हुई भी है तो उसे पात्र लाभार्थी माना गया है। इस योजना का लाभ लेने के लिए बालिका के माता या पिता किन्हीं में से कोई एक कम से कम एक वर्ष तक निर्माण श्रमिक होने चाहिए। जी हाँ, निर्माण श्रमिक होने चाहिए तथा अंशदान भी जमा किया होना चाहिए। सरकार के द्वारा बालिकाओं की शादी के लिए चलाई गई किसी और योजना के तहत लाभार्थी ने पहले से लाभ नहीं लिया हुआ हो। जी हाँ, पहले से लाभ नहीं लिया हुआ हो। बालिकाओं के शादी के लिए सरकार बहुत सारी योजनाएँ चलाती है, जैसे कि शादी शगुन योजना। जी हाँ, जैसे कि शादी शगुन योजना। वैसे तो बालिका अनुदान योजना के तहत परिवार की एक बालिका को ही लाभ दिया जाता है, लेकिन परिवार की दूसरी बालिका को भी तब पात्र माना जाएगा जब परिवार में दोनों संतान लड़कियां ही हो।
पीएम बालिका अनुदान योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज़ कौन कौन से हैं, ये आप दीदी लोग जान जाइए। पीएम बालिका अनुदान योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज़, पहला आधार कार्ड जो सभी के पास होते हैं, बैंक खाता पासबुक अब तो ये सभी के पास हैं, शादी कार्ड जब आप शादी करने जाएँ उसका कार्ड पहले से छपाई करवा लें, passport size photo, ration card, परिवार का आय प्रमाण पत्र, बालिका का जन्म प्रमाण पत्र। जी हाँ, जब बालिका का जन्म होता है, चाहे सरकारी हॉस्पिटल में चाहे प्राइवेट, आप वहाँ से जन्म प्रमाण पत्र ज़रूर बनवा लें। आप जहाँ के रहने वाले हैं, मूल निवासी प्रमाण पत्र, आपके स्थान का मूल निवासी प्रमाण पत्र प्रधान आप गांव के प्रधान से बनवा सकते हैं और ऑनलाइन भी बनवा सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको नई नई जानकारियाँ चाहिए समूह से, समूह के बारे में, तो आप Prerana tv Channel से प्लीज़ दीदी जुड़ जाइए। पहले आपको मैं बता दूं, जो समूह में रजिस्टर लिखे जाते हैं, आप पहले उसे अच्छी प्रकार से लिखें, क्योंकि जब तक स्वयं सहायता का रजिस्टर सही नहीं होगा, सेल्फ हेल्प ग्रुप जो चलाए जा रहे हैं एनआरएलएम मिशन द्वारा, उनके रजिस्टर के बारे में मैं बता रही हूँ, उन रजिस्टरों को आप अच्छे से लिखे दीदी, तभी आपको हर योजना के बारे में वरीयता दी जाएगी। तो अगर आपको रजिस्टर का ट्रेनिंग अभी लेट हो रहा है तो आप तुरंत Prerana tv Channel के साथ जुड़ जाइए और रजिस्टर अच्छे से लिखना सीख जाइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर दीदी आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब प्लीज़ कर लीजिए अगर आपको स्वयं सहायता समूह से लाभ लेना है तब, क्योंकि स्वयं सहायता में अब काफ़ी योजनाएं आ रही हैं। जो दीदी स्वयं सहायता समूह से पहले से जुड़ी हैं उनके लिए तो आ, और भी मेरे वीडियो काफ़ी यूज़फुल रहेंगे, इसलिए आप तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको पूरी योजनाओं का लाभ मिलेगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।